प्रॉप्स अप्रॉप्स अब सबका फिर से एक बार हमारे डार्क सिक्रेट चैनल में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स मैंने पहले भी टेमेटो के उपर दो तीन वीडियो बनाई है जिसे आप लोगों ने बहुत ज़दा पसंद किया और मुझे उसमें हजारों कमेंट्स आये बहुत सारे लोगों ने उसे ट्राइ किया और मुझे कमेंट्स करकर बताया कि उन्हें उसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिला तो उसमें कुछ सवाल भी थे उसके एंसर में आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ तो उसमें मैंने टेमेटो का एक स्क्रब की तरह इस्तमाल किया था तो उसमें मुझे कुछ कमेंट्स एसे थे जिसमें मुझे पूछा था कि मैं हम tomato का paste बना कर लगा सकते ही क्या तो जी हाँ बिल्कुल लगा सकते है paste या recruiting यानि कि आप इसका एक face pack बना कर लगा सकते है लेकिन सिर्फ आप face pack की तरह इसका इस्तेमाल करेंगे करने से स्किन ज्यादा ब्राइट दिखने लगती है इसलिए मैं आपको टैमेटो का स्क्रब और फेस पैक की तरह इस्तमाल कैसे करना है वो बताऊंगी तो फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप पहली बार हमारा वीडियो टमाटर लेना है आपको सबसे पहले इसे दो भागों में कट करना है और इसके फर्स्ट पार्ट का हमें इस्तमाल करना है स्क्रब की तरह जिसके लिए हमें चाहिए टर्मरिक पाउडर यानि की हल्दी तो फ्रेंड्स उस कमेंट्स में आपका सेकेंड सवाल था कि हल्दी से चेहरा पीला पड़ जाता है तो फ्रेंड्स मैं आपसे कहना चाहूंगी कि हल्दी हमारे स्कीन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है क्यूंकि आयूरेद में हल्दी को बहुत ज़्यादा गुनकारी माना गया है क्यूंकि इसमें आंटिबैक्टेरियल प्रॉप पनाता है तो आप क्या करें बहुत ही कम मात्रा में हल्दी का इस्तमाल करें और जिन लोगों के स्कीन के उपर पिंपल्स एकने है तो उन्हें तो हल्दी का बहुत ज़्यादा उप्योग करना चाहिए अपने स्कीन के उपर तो आपके पिंपल्स से जल्दी ही दूर हो तरीके से स्कुरब करनी है और बीच बीच में इसे स्कुीस करती रह यह ताकी टमाटर का ब्यूस dovह भार आ ये आपके स्कीन के पोर्स कीद्ध भी सफाई करता है जिससे आपकी स्कीन डीपली क्लीन हो जाती है और bright दिखने लगती है फ्रेंट्स आप किसी भी cosmetic bleach का इस्तमल ना करे अपने चेहरे के उपर जो आपको temporary गोरापन दे और बाद में आपके skin को खराब और काला कर दे फ्रेंट्स टेमेटो में lycopene और vitamin A और C भरपूर मात्रा में होता है जो आपके skin से dead cells को हटा कर उसे bright बनाता है फ्रेंट्स पांच मिनिट तक इसे अच्छी तरीके से massage करने के बाद आपको इसे 10-15 मिनिट के लिए अपने face के उपर ऐसे ही छोड़ना है और जब ये सूख जाएगा तब आपको इसे normal पाणी से wash करना है और अगर आप चाहते हैं कि इसका पीलापन पूरी तरीके से निकल जाए तो किसी भी अच्छी ब्रैंट का soap या फिर face wash से आप अपने चेहरे को wash कीजे तक कि आपके चेहरे से सारा पीलापन दूर हो जाए तो अभी मैं मेरे हाथ को face wash से wash करती हूँ और आपको इसकी second step बताती हूँ तो इसकी second step बनाने के लिए हमें चाहिए हमारा बचा हुआ आधा टमाटर, rice flour यानि की चावल का आटा और milk यानि की दूद तो फ्रेंट्स इसे बनाने के लिए आधा टमाटर को grate कर इसका juice निकाल कर ले लिजिए तो फ्रेंट्स अभी मैंने टमाटर को grate करकर ले लिया है और अब आपको एक clean bowl लेना है और उसमें आपको दो चम्मच rice flour यानि की चावल का आटा आटा आट करना है और फिर आपको इसमें आट करना है दो चम्मच टमाटर का juice और फिर आपको दूद की सायाता से इसका स्मूध पेस्ट बना कर लेना है तो फ्रेंट्स आप मैंने इसे अच्छी तरीके से मिला लिया है और आप इसे अपने फेस के उपर और नेक के उपर भी अपलाई कर सकते हैं अब आपको इसे अपने फेस और नेक के उपर इस तरीके से अपलाई करना है मैंने इसमें राइस फ्लोर यानि कि चावल के आटे का इस्तमाल इसलिए किया है क्योंकि राइस फ्लोर में स्कीन वाइटनिंग प्रॉपर्टिस होती है जो आपके स्कीन को इंस्टेंट ब्राइट बनाता है और मिल्क जो होता है फ्रेंट्स वो आपके स्कीन कॉम्पलेक्शन को बढ़ाता है जिससे आपके स्कीन ब्राइट होने के साथ साथ सौफ्ट और मुलायम भी होती है तो फ्रेंड्स इसे अपने फेस की उपर लगाने के बाद आपको इसे सूखने के लिए ऐसे छोड़ना है और 15-20 मिनिट बाद आपको अपने फेस को वाशकरना है फ्रेंड्स अभी अच्छी तरीके से सूख गया है और अब मैं इसे वाश करके आपको इसका रिजल्ट दिखाती हूँ हल्दी के कारण इसमें एक नैचरल निखार आया है और टमाटर राइस फ्लोरान मिल्क की पैक से स्कीन पर एक मिल्की वाइट लुक आया है फ्रेंड्स देखा ना एक ही बार इस्तमाल करने पर इसका कितना अच्छा रिजल्ट आया है तो फ्रेंड्स इसके अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसे रेगूलर हफते में तीन बार ज़रूर ट्राइ किजिए तो आपके स्कीन का कॉंपलेक्शन धीरे धीरे बढ़ता जाएगा और अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक शेर कमेंट्स करना मत भूलिए और आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो प्लीज सब्सक्राइब किजिए क्योंकि ऐसे सिक्रेट्स में आपके लिए हमेशा लाती रहती हूँ जो आपसे मिस नहूँ तो फ्रेंड्स मैं अब आपसे मिलती हूँ मैंने नेक्स्ट वीडियो में एक नए सिक्रेट के साथ तब तक के लिए स्वस्त रहें मस्त रहें और अपना ख्याल रखें